एक घर के अलग-अलग कमरों में अलग-अलग टीवी हैं तब DTH छत्री की अलग-अलग जरूरत होती है यानि दो टीवी पर खर्च दो गुना या उससे ज्यादा टीवी पर उतने गुना हो जाता है हाला की एक ट्रिक ऐसी है जिसकी मदद से आप एक DTH छत्री पर दो चैनल्स आसानी से देख सकते हैं आपको एक DTH से दो टीवी में अलग-अलग चैनल्स देखने हैं तब एक एक्स्ट्रा सेट टॉप बॉक्स की जरूरत होगी क्यूंकि एक सेट टॉप बॉक्स से सिर्फ एक टीवी के चैनल ही चैनल्स कर सकते हैं ऐसे में दो टीवी के लिए दो सेट टॉप बॉक्स चाहिए होंगे सभी बॉक्स में LNB इनका पोर्ट दिया होता है हमें एक सेट टॉप बॉक्स ऐसा चाहिए इसमें LNB आउट पोर्ट दिया हो यदि बॉक्स में ये पोर्ट नहीं है तब टब भी नहीं चलेगी आपके पास दो सेट टॉप बॉक्स होने चाहिए जिसमें एक MPG 4 और दूसरा MPG 2 सेट टॉप बॉक्स हो MPG 2 सेट टॉप बॉक्स में LNB और LNB आउट दोनों पोर्ट होते हैं DTH की में केबल इस सेट टॉप बॉक्स की इन पोर्ट में लगाना है वहीं इसके LNB आउट पोर्ट से दूसरी केबल का कनेक्शन MPG 4 की LNB में देना है MPG 4 बॉक्स आपको दूसरे कमरे में रखना है अब आप दोनों बॉक्स पर अलग-अलग चैनल्स देख सकते हैं